उत्तर प्रदेश की ताजनगरी आगरा से एक बेहद ही हैरान कर देने वाली कहानी सामने आई है। यहाँ एक 45 साल के अधेड़ शख्स को चाय की दुकान चलाने वाली 14 साल की लड़की से एक तरफा इश्क हो गया। लेकिन जब लड़की ने उसके प्यार को अपनाने से इनकार कर दिया तो वह इस कदर गुस्से में आ गया कि उसने लड़की को उड़ाने के लिए यूट्यूब और गूगल देखकर एक बम बना डाला और लड़की की दुकान के नीचे रख दिया। लेकिन उसकी साजिश फेल हो गई और अब वह खुद पुलिस के गिरफ्त में पहुँच गया है। दरअसल मामला जगदीशपुरा का है। यहाँ बिज्जू नाम के एक शख्स की चाय की गुमटी है। गुमटी के नीचे से पीएनजी लाइन भी गुजर रही है। मंगलवार की सुबह करीब 11 बजे बिज्जू के बेटे जीवन ने 112 नंबर पर कॉल करके पुलिस को बम होने की सूचना दी। सूचना पर तत्काल पुलिस मौके पर पहुँच गई। बिज्जू के बेटे जीवन और चौदह साल की बेटी ने बताया कि सोमवार को उन्होंने देखा कि गुमटी के नीचे एक पत्थर नुमा चीज रखी है और उसमें से धुआँ निकल रहा था। उसमें घड़ी वाली सेल भी लगे हुए थे, इनमें कुछ तार भी जुड़े हुए थे। उस समय उन्हें कुछ समझ में नहीं आया। उसने बम को उठाकर दूसरी तरफ फेंक दिया। जब उसने बम को फेंका तो उसमें से धुआँ निकलने लगा। मंगलवार को जब उनके पिता आए तो उन्होंने बम के बारे में जानकारी दी। पुलिस और बम डिस्पोजल स्क्वाड टीम ने दो घंटे तक बम की जांच की। बीडीएस की टीम बम को बिचपुरी के जंगल में लेकर पहुँची और यहां पर गड्ढा खोदकर बम को डिफ्यूज किया गया। बम मिलने के बाद पुलिस ने बिज्जो और उसके बेटा बेटी से इस मामले की पूछताछ की। पूछताछ में दो नाम सामने आई। इसमें एक ऑटो चालक शिव कुमार था। पिछले दिनों बिज्जू का उससे झगड़ा हुआ था। वहीं दूसरा नाम गया प्रसाद का था। बिज्जू ने बताया कि लंबे समय से गया प्रसाद उनको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा था। वो उन पर टोने टोटके भी करता था। कुछ दिन पहले उसने उनकी चाय की दुकान पर टोटका किया था। उनकी चाय की दुकान पर कटा हुआ नींबू और सिंदूर भी फेंका गया था। ऐसे में उस पर भी संदेह था। गया प्रसाद पास में ही मार्बल की फैक्ट्री में काम करता है। पुलिस ने उसे हिरासत में लेकर जब उससे कड़ाई से पूछताछ की तो उसने बम रखने की बात कबूल कर ली। 45 साल के आरोपी अधेड़ ने बताया कि उसका बिज्जू के घर पर आना जाना था। बिज्जू के दूसरे नंबर की बेटी को वो पसंद किया करता था, मगर उसकी शादी हो गई। इसके बाद वो तीसरे नंबर की बेटी को पसंद करने लगा। बिज्जू को जब उनके इरादे पता चले तो उसने उसको घर से भगा दिया, अपने घर पर आने जाने से भी मना कर दिया, मगर गया इसके बाद भी नहीं माना। आरोपी अक्सर बिज्जू के घर और दुकान के पास चक्कर लगाया करता था। जब बिज्जू ने सख्ती की तो गया प्रसाद ने बदला लेने की ठानी। पहले टोटका कर प्यार पाने की कोशिश की और जब इस पर बात नहीं बनी तो बम से उड़ाने की साजिश रच डाली। आरोपी गया प्रसाद ने पुलिस को बताया कि उसने यूट्यूब और गूगल की मदद से बम बनाना सीखा। वो पत्थर का काम करता था। ऐसे में उसने संगमरमर का एक बॉक्स बनाया। उसने विस्फोट के लिए दिवाली वाले पटाखों से बारूद और गंधक इकट्ठा की। उसने बारूद के साथ संगमरमर के छोटे-छोटे टुकड़ों को डाला था। इसके अलावा सेल और पंखे के कंडीशनर को भी लगाया था। उसे तार से जोड़कर विस्फोट करना था, मगर बम सही तरीके से नहीं बन पाया। ऐसे में धमाका नहीं हुआ, केवल धुआँ ही निकल कर रह गया। आरोपी अधेड़ शख्स पर नाबालिग के इश्क का ऐसा भूत सवार है कि उसने लड़की के नाम के पहले अक्षर का टैटू भी अपने हाथ पर गुदवाया हुआ है। बताया जा रहा है कि आरोपी गया प्रसाद की शादी नहीं हुई है और वह नाबालिग लड़की से शादी करना चाहता था। फिलहाल पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है।